नमस्कार दोस्तों, Sadhna kitchen Bihari चैनल में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, नहीं गुलाब जामुन है और नहीं गाजा, नहीं कुछ भी, ये बहुत ज़्यादा यूनिक रेसिपी है दोस्तों, बहुत ज़्यादा खास भी बना है। और आप लोग अगर एक बार बना लेंगे इस रेसिपी को ना, तो आपके पूरा घर परिवार पसंद करेंगे। कोई भी फेस्टिवल पे पुआ पकवान खाना बंद कर देंगे दोस्तों, अगर इस तरीके से बना लिए इस ऐसा स्वीट डिश तो। तो क्यों नहीं इस तरह से स्वीट डिश घर पर बनाएं, कोई भी त्यौहार पे बनाएं। और ऐसे अगर रोज़ाना कोई पसंद करें कि स्वीट डिश बनाओ तो इस तरह से बनाइए। इजी तरीका इसको बनाना है, लेकिन ख़ास तो इतना ज़्यादा होगा दोस्तों, यकीन मानिए। और एक बार इस रेसिपी को आप लोग ज़रूर बनाइए। देखिए इसको मैं कट लगा के दिखा रही हूँ। वाओ, एकदम मस्त रेसिपी है दोस्तों। मैं भी नहीं सोची थी कि इतना खास बनेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा खास बना है। और इसमें एक एक तरीका जो है ना, इतना इजी है और एकदम स्टेप बाय स्टेप मैं बताऊंगी, लेकिन वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा दोस्तों। वीडियो को बीच में स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आप बीच से पार्ट छोड़ देंगे तो आपका ये बन नहीं पाएगा रेसिपी। तो बीच का पॉइंट छोड़िएगा नहीं और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। स्टेप बाय स्टेप समझाने जा रही हूँ और ऐसी ऐसी रेसिपी बनाइए। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा इस वीडियो को और लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। तो देखिए इसके लिए लेना है एक परात और उसमें लेना है एक कप मैदा और एक कप से थोड़ा सा कम milk powder. Milk powder है दोस्तों, कोई भी ब्रांड के आप ले सकते हैं मिल्क पाउडर। अब इसमें बेकिंग सोडा मतलब मीठा सोडा है एक तिहाई हिस्सा स्पून के, और मीठा बेकिंग पाउडर भी है उतना ही, एक तिहाई हिस्सा। और जिस कप से मैं मैदा ली हूँ उसी कप से एक चौथाई हिस्सा, चार हिस्सा में एक हिस्सा रिफाइन ऑयल लीजिए या घी लीजिए, दोनों में कोई भी आप ले सकते हैं और इसमें डाल सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, एक खाने वाला छोटा स्पून से एक तिहाई हिस्सा बेकिंग पाउडर और मीठा सोडा, और एक कप मैदा में एक कप से थोड़ा सा कम मिल्क पाउडर, और उसी कप से एक चौथाई हिस्सा मतलब चार भाग कीजिए तो एक भाग रिफाइंड ऑयल लीजिए या घी लीजिए। अब इन सबको बढ़िया से पहले मिक्स कर लेना है। एकदम स्टेप बाय स्टेप मैं बताई हूँ दोस्तों। अब बढ़िया जब मिक्स हो जाएगा तब लेना है नॉर्मल दूध। ये गुनगुना दूध नहीं है, गरम कर रही थी मैं सुबह में और शाम में मैं बना रही हूँ, तो ये ठंडा दूध है, इसका मलाई उतारा हुआ दूध है। तो इस दूध को थोड़ा थोड़ा डाल करके अपना अंदाज से इसको बढ़िया से पहले गुथिएगा। मतलब एक बार नहीं डालिएगा, गीला नहीं करना है दोस्तों। देखिए मैं जैसे स्टेप बाय स्टेप बनाई हूँ सेम प्रोसेस में बता रही हूँ, एकदम फॉलो कीजिए इस तरीका को और इसी तरीके से डो तैयार कीजिए। देखिए इस तरह से डो तैयार हो गया है बढ़िया सा।
और ये तो परात में नहीं चिपकेगा, नहीं हाथ में चिपकेगा दोस्तों। आप लोग वीडियो पे बने रहिए। मैं जितना देर बनाई हूँ उतना देर का ये फुल फ्रॉम वीडियो है और आप लोग स्टेप बाय स्टेप पूरा वीडियो को देखिए, पूरा वॉच कीजिए और तब ये रेसिपी आप लोग आसानी से बना पाएंगे। कोई भी त्यौहार पे बनाएंगे दोस्तों, अगर गुलाब जामुन आप लोग से खिलता नहीं होगा तो ऐसी अनोखी रसबली बनाइए जो स्वाद में गुलाब जामुन से भी खास लगेगा दोस्तों। और देखिए इस तरह से परात भी साफ हो गया, हाथ भी साफ हो गया। इस डो को तैयार करना बहुत सिंपल सा तरीका है, इजी सा तरीका है दोस्तों। अब इसमें थोड़ा सॉफ्ट होने के लिए हल्का हल्का बूंद से दूध डाल करके और जैसे रोटी चपाती चपाती के डो तैयार करते हैं उस तरीके से इस तरह से बना लेना है। देखिए कितना बढ़िया हो गया है सॉफ्ट। अब इसको थोड़ा चिकना चिकना सा गोल करके और परात में रख दीजिए। ऊपर से एक कटोरी बर्तन से ढक करके इसे सेट होने के लिए सिर्फ पाँच मिनट, ज़्यादा नहीं, पाँच मिनट के लिए इसे रेस्ट पर छोड़ देना है। रेस्ट पर छोड़ दीजिए दोस्तों तो फूल जाएगा। दूध थोड़ा सा बच गया उसको आप कोई भी खाने में यूज कर दीजिए, चाय के साथ दूध भी पीने में बच्चों के दे दीजिए। अब देखिए इसको रेस्ट के लिए पाँच मिनट छोड़ना है। पाँच मिनट बाद का इसका लुक देखिएगा दोस्तों। तब तक के लिए अगला प्रोसेस कर लेती हूँ। एक बर्तन में डालना है डेढ़ कप चीनी। मैदा वाला कप था 120 ग्राम का और चीनी वाला कप है 240 ग्राम का। 240 ग्राम का एक कप का माप है तो डेढ़ कप चीनी में दो कप पानी। ध्यान दीजिएगा, चाशनी का सही माप डेढ़ कप चीनी है 240 ग्राम का कप, उससे दो कप पानी। अब इसको बढ़िया से पकाना है। जब ये बढ़िया पक जाएगा ना, चाशनी आपको खुद नज़र आएगा। मैं अगला प्रोसेस पे दिखाऊंगी कि किस तरह से चाशनी बनाना है। तो इसको अभी पकने देना है पाँच से छः मिनट, मीडियम टू लो पर, ज़्यादा हाई पे नहीं, मीडियम टू लो फ्लेम रखिए। मैं इंडक्शन पे बना रही हूँ। तो अब इसमें इलायची दो कूट करके डाल देना है, छोटी इलायची, फ्लेवर के लिए बढ़िया सा फ्लेवर आ जाएगा दोस्तों। और अभी इसे पकाना है पाँच छः मिनट। जब आराम से पक जाएगा तब इसमें ऑरेंज फूड कलर डाल देना है। थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर आपके पास होगा तो <clears throat> डाल दीजिएगा। अगर ऑरेंज फूड कलर नहीं होगा तो कोशिश कीजिएगा, मार्केट में आसानी से मिल जाता है। और ये वाला तो मैं फ्लिपकार्ट से मंगवाई थी। अगर इसका वीडियो चाहिए तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा दोस्तों कि आप फूड कलर कहाँ से लिए हैं, तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डालूंगी।
<clears throat> ये फूड कलर मेरा सारा मिठाई में यूज होता है, बहुत बढ़िया निकला था, फ्लिपकार्ट से मैं मंगवाई थी। तो देखिए दोस्तों, फूड कलर डालने के बाद दो मिनट और चाशनी पका। अब चाशनी गाढ़ा गाढ़ा चिपचिपी हो गया है, तो इसे उतार देना है। सही माप और पानी लीजिएगा और चीनी ना, तो आपका चाशनी एकदम परफेक्ट होगा, इसमें कोई तामझाम नहीं रहेगा। अब इसे ढक दीजिए साइड में, तब तक के लिए ये डो को देख लेना है। देखिए कितना बढ़िया हो गया है सॉफ्ट। अब इसको कुछ नहीं ज़्यादा करना है, अब इससे सीधे रसबली तैयार करना है। तो देखिए दोस्तों, हाथ में कितना बढ़िया घी छोड़ रहा है। तो इसमें अगर मतलब अपना अंदाज से लीजिएगा, जितना बड़ा छोटा बनाना है, इसमें मेरी मर्जी नहीं, आप लोग के मर्जी है। जैसा आप लोग को बड़ा छोटा आकार देना है उस तरह से डो लीजिएगा हाथ में अंदाज से, और मसल मसल के थोड़ा इस तरह से चिकना चिकना पहले गोल कीजिएगा और तब इसे हथेली, दोनों हथेली दबा करके चौड़ा कीजिएगा। एकदम चौड़ा इसका पेड़ा की तरह आकार देना है। देखिए ज़्यादा मोटा नहीं, और एक खिल करके उतना बढ़िया होगा। आप लोग वीडियो पे बने रहिए। तो इसी तरीका से सेम प्रोसेस करके सारा तैयार कर लेना है पेड़ा पहले, तब इससे बनेगा रसबल्ली। वीडियो पे बने रहिएगा। सारा पेड़ा तैयार हो जाएगा ना, तो आगे चल के मैं बताऊंगी कि किस तरह से इसे फ्राई करना है। इसमें फ्राई करने वाला भी तरीका कुछ अलग है दोस्तों। अगर आप लोग वीडियो फ्राई करते नहीं देखे ना, तो आपका ये रसबली बढ़िया नहीं पक पाएगा। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से सारा पहले तैयार कर लेना है, तब अगला प्रोसेस पे बने रहिए। इंस्टाग्राम फेसबुक पेज पे अगर वीडियो देखते होंगे तो फॉलो ज़रूर कीजिएगा, रोज़ का वीडियो उस पर भी जाता है। तो देखिए दोस्तों, सारा पेड़ा का आकार बन गया है। अब इन सबको चलिए फ्राई करने। एकदम पेड़ा वाला आकार दीजिएगा, ज़्यादा मोटा ना कीजिएगा, इस बात को ध्यान दीजिएगा। तो चलिए अब अगला प्रोसेस पे पहले फ्राई कर लेना है। और फ्राई किस तरह से होगा, कितना टाइम लगेगा, सारा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। अब देखिए तेल गरम हो गया है, रिफाइंड ऑयल है, कुकिंग ऑयल। आप इसे घी में भी बना सकते हैं, मैं रिफाइंड ऑयल में बना रही हूँ दोस्तों। तो तेल बढ़िया गरम होने के लिए हाई फ्लेम कीजिएगा। जब बढ़िया तेल गरम हो जाएगा तो फ्लेम को मीडियम टू लो करके और इसे फ्राई कीजिएगा। कभी मीडियम कभी लो, हाई बिल्कुल मत कीजिएगा फ्राई करते वक्त। देखिए ये कितना बढ़िया ऊपर खिल के उठ जाएगा कुछ देर में ही। तो ये समझ जाइए ना कि जब फ्राई करते टाइम ऊपर सब ऐसे खिल के उठ जाए ना, तो ये बहुत बढ़िया चाशनी एब्जॉर्ब करेगा। तो देखिए किस तरह से ये हो रहा है, ऊपर ऊपर एकदम लवा की तरह निकल रहा है दोस्तों।
बहुत ज़्यादा खास होने वाला है वीडियो। तो दोस्तों फिर से मैं याद दिलवा दे रही हूँ, चैनल वाला सब्सक्राइब बटन दबा लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे रोज़ का नोटिफिकेशन आप लोग तक जाए और आप लोग आसानी से हमारा वीडियो देख पाएँ और तरह तरह के नई नई अनोखी अनोखी रेसिपी देख पाएँ दोस्तों, और सीख पाएँ, बना पाएँ, जिसमें ज़्यादा ताम झाम नहीं, ज़्यादा मेहनत नहीं रहता है। इजी तरीका से खास खास रेसिपी बनता है और गया है मेरा चैनल पे वीडियो, तो आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और हमें थोड़ा सपोर्ट दीजिए। रोज़ के वीडियो मेरा चैनल पे मिलेगा आप लोग को, इसलिए मेरा चैनल पे आप लोग एक बार जाइए, जिससे रोज़ की रेसिपी आप लोग तक पहुँचे और आप लोग आसानी से वीडियो देखकर बना पाएंगे। तो देखिए दोस्तों, कभी मीडियम कभी लो करके इस तरह से गोलगप्पे की तरह इसे पका लेना है। एकदम पेड़ा वाला आकार था, लेकिन गोलगप्पे की तरह खिल गया है। अब इसे उलट पलट एक एक करके इस तरह से कीजिएगा, जिससे मतलब कलर सेम बराबर हो जाए। अगर जहाँ थोड़ा डार्क है वहाँ थोड़ा मतलब छोड़ दीजिएगा, और जहाँ लाइट कलर है वहाँ पलट पलट करके सेम बराबर बराबर कलर देना है। एकदम सारा आ, मतलब रसबल्ली का कलर एक होना चाहिए, दो तीन कलर का नहीं होना चाहिए। देखते रहिए कि ध्यान से मैं कैसे पलट पलट करके इसका कलर एक बराबर करती हूँ। देखिए दोस्तों, अगर इस रेसिपी को घबरा करके और फटाफट उलट पलट किए तो गया काम से, लुक खास नहीं बनेगा। इस तरह से धीरे धीरे आप मतलब थोड़ा सा मन जात करके और इस तरीके से उलट पलट करके एक बराबर देखिए इस तरह से लुक बनाइएगा तो आपका रसबल्ली एकदम खास लगेगा, जिसको बनाते बनाते मुंह में पानी आ जाएगा दोस्तों। मेरे घर में तो मेरे बच्चे मतलब वीडियो कंप्लीट नहीं होया था और वीडियो कंप्लीट करते करते ही एकदम सिर पर खड़ा था कि अब भी दे दो खाने के लिए, अब भी दे दो खाने के लिए। लेकिन मैं बहुत कोशिश करके रोकी हूँ और तब जा कर के बनाई हूँ कंप्लीट वीडियो। देखिए दोस्तों, हल्का सा गुनगुना चाशनी करके मैं इसको डाल रही हूँ। गुनगुना होना चाहिए चाशनी, ज़्यादा ठंडा नहीं और नहीं ज़्यादा गर्म। और चाशनी को ढक के नहीं डालिएगा, नहीं तो भाप से चिपक जाएगा। मतलब चिपका के मैं देखी नहीं हूँ, मेरा तो खिला खिला बना है, लेकिन एक आइडिया दे रही हूँ कि इस चाशनी को खुला ही रखिएगा, लेकिन डालते वक्त इसे हल्का गुनगुना कर लीजिएगा, ज़्यादा गर्म मतलब खोलने लायक नहीं और ज़्यादा ठंडा नहीं। अब इसमें सारा रसबली पड़ गया है और इसे हिला डोला करके ही सेट करना है। इसे ढकिएगा लास्ट में, जब बढ़िया से चाशनी देखिएगा एक जॉब होने लगा। देखिए इस तरह से चाशनी एक जॉब होने लगा है। स्पून के मदद से मैं हिला डोला करके सारा मैं एक बराबर चाशनी एक जॉब करी हूँ। अब कुछ देर के लिए दो से चार मिनट के लिए ढक्कन ऊपर से ढक के छोड़ दीजिए।
देखिएगा आपको ये लास्ट प्रोसेस पाँच मिनट लगेगा चाशनी को एक जब करने में। पाँच मिनट बाद मैं दिखाऊंगी कि देखिए कैसा है वीडियो बना और किस तरह से। देखिए पाँच मिनट हो गया है दोस्तों, चाशनी थोड़ा सा बचा है और सारा चाशनी एब्जॉर्ब हो गया है इसमें। एकदम मस्त लग रहा है। इसको मैं अब प्लेट में निकाल करके दिखा रही हूँ और फिर इसको मैं कट करके भी दिखाऊंगी, एकदम सेम प्रोसेस बताऊंगी और सामने ही देखिएगा कट लगाऊंगी कैसा लगा इसका अंदर का लुक। तो आप लोग क्यों ना इस रेसिपी को बनाएं, एक बार बनाइएगा दोस्तों। आप लोग से रिक्वेस्ट है कि एक बार इस रेसिपी को बनाइए और हमें थोड़ा तारीफ़ ज़रूर कीजिएगा ऐसी रेसिपी देखने के लिए। तारीफ़ करने से हमें कुछ मिलता नहीं है, एक कमेंट कीजिए तारीफ़ करके, लेकिन थोड़ा सा हमें हिम्मत ज़रूर मिलता है और हिम्मत जब मिलेगा तभी आप लोग को ऐसी ऐसी अनोखी रेसिपी हम वीडियो दे पाएंगे और आप लोग आसानी से बना पाएंगे। तो देखिए दोस्तों, बचा हुआ चाशनी ऊपर से लगा देना है। तो जैसे मतलब हलवाई के दुकान में मिठाई रहता है ना सेट किया हुआ कांच में, उस तरह से एकदम इसका लुक लग रहा है दोस्तों, मस्त। और चाशनी जो बचा था ऊपर से मैं डाली हूँ और देखिए एकदम झलक रहा है अंदर तक इसमें चाशनी। ध्यान से देखिएगा कि कैसा लग रहा है वीडियो, कितना खास लग रहा है, एकदम कांच की तरह झलक रहा है अंदर तक चाशनी दोस्तों। और इसको मैं कट लगाऊंगी तो देखिएगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए नाता रिलेशन रिश्तेदारों में, दोस्तों में, और एक लाइक एक कमेंट ज़रूर हमें कीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किए हैं तो कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे रोज़ का नोटिफिकेशन आप लोग तक आसानी से मिले और आप लोग को फ़ायदा हो जाए। तो देखिए दोस्तों, इसको मैं दबा के दिखा रही हूँ कितना लचीला है, एकदम मस्त रेसिपी बना है। इसको मैं कटिंग करके दिखा रही हूँ, आप लोग देखते रहिए। इस तरह से अगर दो दो मिठाई रसबली का लगा करके कोई मेहमान आए, गेस्ट आए, कोई भी फेस्टिवल पर कोई आए, आस पड़ोस आए, तो इस तरह से दो दो रसबल्ली अगर देंगे ना किसी को पानी पीने के लिए, तो लोग तारीफ़ ही तारीफ़ करके जाएंगे, बहुत ज़्यादा तारीफ़ करेंगे दोस्तों। इतना खास से बना है ना कि आप लोग एक बार बनाएंगे तो चस्का लग जाएगा। देखिए एकदम पाँच मिनट में इतना खास चाशनी एक जॉब किया है दोस्तों। सामने है आपका इसका लुक, मैं दबा के भी दिखा रही हूँ कितना ये सॉफ्ट है। तो गुलाब जामुन से तो खास बना है, आप लोग तो देख ही रहे हैं, लेकिन एक बार बना करके खा लीजिए ज़रूर इस रेसिपी को। और ज़्यादा से ज़्यादा त्यौहार को खास बनाइए ऐसी ऐसी स्वीट डिश बना करके, जो आपको बनाने में भी आसानी मिले, खाने में भी खास लगे और ऐसी ऐसी रेसिपी के लिए तारीफ़ भी हज़ार मिले। तो क्यों ना ऐसी रेसिपी बनाएं आप लोग।
तो देखिए दोस्तों, मेरा चैनल को सपोर्ट सब्सक्राइब करते रहिएगा और तरह तरह के वीडियो देखते रहिएगा। नई नई रेसिपी देखने के लिए आप लोग को बहुत ज़्यादा धन्यवाद कर रही हूँ दोस्तों, thank you बोल रही हूँ। और ऐसी ऐसी स्वीट डिश देखिए और बनाइए। हमारा चैनल को सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले दिन नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।